गाउं की मुलवूत आवशक्ताओं की कमी को सरकार तक पहुचाने की मुहिम के चलते ABPS News टीम का अगला पढ़ाओ जनपत पीलिवीद के ब्लॉक पूरनपुर में इस्थेत रामपुर कौन गाउं पहुचा इस गाउं की दूरी ब्लॉक से 13 किलो मीटर है ग्रामबासी उन्हें इंदरपाल सिंग को अपने गाउं का प्रदान चुनकर उन्हें गाउं के बिकास की जिम्मेदारी सोपी है लगवक 25 की आवादी वब 1425 बोटर वाला यह गाउं बिकास के पत पर अग्रिसित है लेकिन सरकारी उन्हेकी के कारण गाउं में काफी मूलबु सुदाओं की कमी देखने को मिल रही है बात अगर सिक्षा के स्तरकी करें तो गाउं की प्राइमरी पार्ट साला एवम जूनियर हाई स्कूल में लगवक 106 बच्चे सिक्षा ग्रेंड कर रहे हैं बात अगर विकास कारण रोकी करें तो गाउं में 22 हेंड पंप, 1500 बिद्धुद पोल, 7 बिद्धुद ट्रांसफार्मर, 25 सौरल आइटेम भी गाउं में लगी हुई है बरतमान गराम प्रदान की देख रेक में गाउं में सीसी टाइल्स रोट, खड़ंजा, सीसी रोट, पानी निकासी के लिए नाली, बाप स्वच्च भारत मिसन के तहट 244 इजजदगर, बाप प्रदान बंतरी आवास योजना के तहट 36 आवासों का भी निर्मार कराया गया है, एवी पीएस निउस टीम से बात करते हुए गराम प्रदान ने गाउं में खड़ंजा, सीसी टाइल्स रोट, पंचाइद घर, बाराद घर, स्वास्त केंदर, आगनमारी केंदर, समसान घाट, कबरिस्तान की बाउंडरी, सच्च भारत मिसन के तहट 25 इजजदगर, प् पिकास होना मुश्किल हो रहा है, और ना ही कोई हमारे गराम पंचाइद स्वास्ते के अंदर है, ना ही कोई पंचाइद घर, ना ही बाराद घर, और ना ही कोई अंगनवारी के अंदर, तो मैं इन सभी चीज़ों की माँ करता हूं, जो जो मेरी पंचाइदों में नहीं है, उनका मुझे कारी कराने का मतलब अनमती दी जाए, पैसे की डिबान दी जाए और सेल्टी बहुत कम है, सेल्ली से खर्चा नहीं चलना है, इस चक्कर में बहुत कुछ काम हलका पड़ा हुआ है. किस्ते आती हैं, बहुत चोटी-चोटी किस्ते आ रही है, उससे कोई भी कारी पूर्ण होने की संभावना नहीं होती है, चोटे-चोटे काम होते हैं, बस उसके बाद पैसा समफ्त हो जाता है. करता हूँ कि मेरी गराम पंचायत के लिए अधिक से अधित पैसा बेजने की किरपा करें, जो कि गहां और पंचायत का अधिक विकास हो, सरकार का नाम और तर्पकी हो.